अस्सलाम वालेकुम जी, आज के इस लेक्चर में मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ और आज जो हम चीज़ सीखने वाले हैं that is related to data analysis expression DAX. DAX एक बहुत ही मशहूर ज़माना Data Analysis Expression एक लैंग्वेज है जो आपको Power BI developers बहुत ज़्यादा इसके बारे में बात करते नज़र भी आएंगे और वो इसके ऊपर काम भी करते नज़र आएंगे। DAX हमारे लिए क्यों ज़रूरी है सीखना? अगर आप एक डेटा एनालिस्ट हैं या डेटा एनालिस्ट बन रहे हैं, जिसे हम ज़ेर तमीर डेटा एनालिस्ट बोलते हैं, तो आपके लिए ये लैंग्वेज सीखना बहुत ज़रूरी है। उसके कुछ रीजंस हैं, वो रीजंस क्या हैं वो भी हम आज के इस लेक्चर में देखेंगे और DAX होती क्या है और आपको किस तरीके से सीखनी चाहिए इस बारे में भी हम गुफ्तगू करेंगे। टाइम ज़ाया किए बिना स्टार्ट करते हैं। आपके सामने स्क्रीन आ रही है जिसके ऊपर आप देख सकते हैं कि Data Analysis Expression यानी कि DAX को Data Analysis Expression बोला जाता है, DAX। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अमार तुफैल और Codanics को, Codanics के ऊपर मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। Data Analysis Expression है किसके लिए? सबसे पहली चीज़, वो लोग जो डेटा एनालिस्ट्स हैं ये उनके लिए ये लैंग्वेज है। वो लोग जो MS Excel के साथ डेटा एनालिस्ट बनना चाहते हैं सीख के MS Excel को, उनके लिए ये लैंग्वेज है। जो लोग Power BI के डेवलपर्स बनना चाह रहे हैं ये उनके लिए लैंग्वेज है। तो इन तीनों के लिए ये लैंग्वेज बहुत ज़रूरी है। बाकी जिसने सीखनी है that's also good. अगर आप इस लैंग्वेज को सीख चाहते हैं तो आप डेटा एनालिसिस को सीख के डैशबोर्ड्स भी बना सकते हैं और within few lines of code, क्योंकि ये एक्सप्रेशन लैंग्वेज है, सिंपल फॉर्मूले लिख के आप मल्टीपल बड़े बड़े डेटा सेट के ऊपर काम कर सकते हैं। हम इस पूरे के पूरे Data Analysis Expression यानी कि DAX के कोर्स के अंदर क्या क्या कवर करने वाले हैं वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले हम डेट एंड टाइम क्या होती है DAX के अंदर वो हम देखेंगे, फिर एग्रीगेट के फंक्शंस कौन कौन से हैं वो हम देखेंगे, लॉजिकल फंक्शंस देखेंगे। इसके अलावा हम टेक्स्ट, फिल्टर एंड रिलेशनशिप, ये कुछ बेसिक किस्म की DAX की टर्मिनोलॉजीज़ को हम स्टडी करने वाले हैं। अब DAX को जब हम पढ़ रहे होते हैं तो इन छः की छः के अलावा और भी काफ़ी चीज़ें जो हैं वो हमारे सामने आती हैं जिनको हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं और पढ़ने की कोशिश करते हैं। अब एक क्वेश्चन आपके माइंड में आता होगा कि DAX यानी कि Data Analysis Expression किस तरीके से हेल्प करती है आपको कुछ भी काम करने के लिए, और ख़ास तौर पे वो लोग जो इस लेक्चर को सुन रहे हैं ये उनको कैसे हेल्प आउट करेगा। सबसे पहली चीज़, जब भी आपको इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर करते हैं खुद को, ख़ासतौर पे डेटा एनालिस्ट के इंटरव्यू के लिए, तो आपसे DAX से रिलेटेड काफ़ी चीज़ें पूछी जाती हैं जिसमें Excel के बेसिक फंक्शंस भी हैं और Excel के अंदर अगर आप टैबुलेटेड फॉर्म के अंदर पावर पिवट को यूज़ करें तो आपके सामने डिफरेंट किस्म की क्यूरीज आती हैं। उन DAX के एक्सप्रेशंस या क्यूरीज को सीखने के लिए जब आप DAX के ऊपर काम करते हैं तो आपके इंटरव्यू की तैयारी भी हो जाती है। सेकेंडली, DAX A to Z आप इस पूरे के पूरे लेक्चर में सीखेंगे। ये दोनों चीज़ें आपको डेटा एनालिस्ट के पास पास, मैं बोलूँगा कि अगर आप बिल्कुल स्टार्ट से सीखेंगे ना मेरे साथ, तो ये आपको डेटा एनालिस्ट बना कर छोड़ेंगे। अगर आप कुछ चीज़ें मेरे से पीछे सीख चुके हैं डेटा एनालिस्ट के बूट कैंप से और कुछ नहीं सीखी, तो ये आपको डेटा एनालिस्ट बनने के पास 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 छोड़ देंगे। रीज़न बिहाइंड that, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ DAX ही इनफ नहीं है, इसके अलावा और भी काफ़ी चीज़ें जो आपको सीखना बहुत ज़रूरी है।
अब DAX के बारे में बात करते हैं कि DAX है क्या और इसको किस तरीके से यूटिलाइज किया जाता है। DAX is actually a data analysis expression. Data analysis एक ऐसी चीज़ होती है जिससे आप एनालाइज करते हैं डेटा को। Data analysis is is a kind of I would say technique जिससे हम डेटा से डेटा ड्रिवन डिसीजन मेकिंग करते हैं। एक्सप्रेशंस क्या हैं? ऐसे एक्सप्रेशंस जिनको लिख के हम data analysis करेंगे, यानी कि ऐसी इक्वेशंस जो मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस जैसे होते हैं उन इक्वेशंस को लिख के हम कोई data analysis करें। ये फॉर्मूला होता है, इसे formula language use primarily in Excel Power Pivot and Microsoft Power BI to create custom calculations and analysis. तो आप DAX को यूज़ करके कस्टम कैलकुलेशन कर सकते हैं और एनालिसिस कर सकते हैं using Power BI and Microsoft Excel. DAX क्या करता है? ये बेसिकली अलाउ करता है यूजर्स को to work with data modeling and reporting, offering a range of functionalities, जिसमें मेजर्स क्रिएट करना होते हैं, नए कॉलम आप क्रिएट कर सकते हैं एंड कस्टम टेबल्स क्रिएट कर सकते हैं। अब आप में से काफ़ी लोगों का ये मानना है कि ये सारा काम तो हम MS Excel में भी कर रहे थे, तो भाई DAX कहाँ पे आ गई? तो मैं एक सिंपल सी वैल्यू आपके दिमाग में बिठाना चाहता हूँ कि जब आप DAX सीखते हैं तो आप एक बेसिक कैलकुलेटेड मॉडल तैयार करते हैं जिससे ऑटोमेटिकली नया कॉलम बन जाता है, ठीक है। इसी तरीके से आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं टेबल्स को। फॉर एग्जांपल आपके पास एक एक कॉलम है जिसके अंदर आपकी पॉकेट मनी है, दूसरा कॉलम है आपके एक्सपेंडिचर्स का। तो आप पॉकेट मनी और एक्सपेंडिचर्स का डिफरेंस या परसेंटेज निकालने के लिए या तो पूरे का पूरा फॉर्मूला लिखते हैं Excel के अंदर हर शीट में, पूरी की पूरी शीट में, या फ्लैश फिल कर देते हैं। लेकिन DAX के अंदर आप एक एक्सप्रेशन लिख के ऑटोमेटिकली कैलकुलेटेड पूरे का पूरा कॉलम ले आते हैं और वही फार्मूला रीयूजेबल भी होता है किसी और टेबल के लिए भी। तो ये DAX का सबसे बड़ा एडवांटेज है। अब इसके अंदर हम देखते हैं कि किस तरीके से ये सारी की सारी चीज़ें हम सीख सकते हैं। अब आपके सामने DAX को हम कैसे यूज़ करते हैं या DAX होता क्या है, जिसे हम Data Analysis Expression बोलते हैं, is a collection of functions. ये फंक्शन ही हैं, ठीक है, ऑपरेटर्स भी हैं इसके अंदर एंड कॉन्स्टेंट्स। फंक्शंस वो वाले फंक्शंस जो Excel के अंदर हम डिफरेंट फंक्शंस यूज़ करते हैं, सम का हो गया, एवरेज का हो गया, बाकी फंक्शंस हो गए। ऑपरेटर्स ऐसी चीज़ें होती हैं जैसे लॉजिकल ऑपरेटर है जिसमें एंड और और बाकी ऑपरेटर्स को हम यूज़ करते हैं। कांस्टेंट वो वाली चीज़ें होती हैं जो कांस्टेंट रहती हैं, जिसमें नंबर्स भी हो सकते हैं, जिसमें डिफरेंट अदर किस्म के वैल्यूज़ भी हो सकती हैं। तो functions, operators and constants that can be used in formula और expression to calculate and return one or more values. हम इन तीन चीज़ों को, फंक्शंस को, ऑपरेटर्स को और कॉन्स्टेंट्स को यूज़ करते हैं जिससे एक फार्मूला बनता है। उसी फार्मूले को ही एक्सप्रेशन बोला जाता है। यानी कि जैसे हम Excel की शीट के अंदर एक फार्मूला लिखते थे, कोई चीज़ कैलकुलेट करते थे, सिमिलर वे में फंक्शंस, ऑपरेटर्स एंड कॉन्स्टेंट्स को यूज़ करते हुए हम DAX के अंदर भी फॉर्मूले बनाएंगे, एक्सप्रेशंस लिखेंगे एंड डिफरेंट किस्म की कैलकुलेशंस करेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि जो Excel के फॉर्मूले हैं, DAX उससे थोड़ा सा एडवांस लेवल पे है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा। जैसे आप Excel में एवरेज निकाल लेते थे, सम निकाल लेते थे, काउंट निकाल लेते थे, सेम उसी तरीके से अगर आप देखें तो DAX के अंदर भी वही चीज़ें हैं, but in a different level. थोड़ा सा आगे जाके इसको थोड़ा सा एडवांस सीखना पड़ेगा। तो आप कह सकते हैं कि ये वही एक्सप्रेशन, वही फॉर्मूले, लेकिन ऑन एन अदर लेवल। अब उसी तरीके से आप लिखते हैं सारे फॉर्मूले, कुछ चीज़ें इसमें डिफरेंट होती हैं जो हम देखने वाले हैं। DAX का सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि अगर आप DAX यानी कि data analysis expression Excel में यूज़ करते हैं तो ये आपको वेराइटी ऑफ बेनिफिट्स देता है, जैसे data modeling करके देता है, एनालिसिस करके देता है एंड रिपोर्टिंग कैपेबिलिटीज़ आपको प्रोवाइड कर देता है इनसाइड Excel. और इसके अलावा आप ट्रेडिशनल Excel फार्मूला से भी एक स्टेप अहेड जाते हैं, यानी कि वो लोग जिनके पास Excel का पूरे का पूरा पैकेज इंस्टॉल होता है या पूरे का पूरा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होता है, उन्हें ये नहीं पता होता कि हम Excel से क्या-क्या फ़ायदे ले सकते हैं। DAX can actually give them another overview कि सिर्फ फार्मूला ही नहीं लिखा जाता बल्कि इससे आप एडवांस लेवल पे भी जा सकते हैं। And there are some key benefits of using DAX. सबसे पहले आप लार्ज डेटा सेट को बहुत अच्छे तरीके से हैंडल कर सकते हैं। You can do advance calculations, बहुत बड़ी बड़ी कैलकुलेशंस कर सकते हैं। You can do dynamic aggregations, यानी कि मल्टीपल कॉलम्स को या मल्टीपल रोज को आप एग्रीगेट कर सकते हैं डायनामिकली, यानी कि आप फॉर्मूले की बेस पे ही पूरे के पूरे कॉलम को एग्रीगेट कर सकते हैं instead of writing the whole cell number, cell range और these kind of things. Time intelligence इसके अंदर आप यूज़ कर सकते हैं, यानी कि आप अपनी बेसिस पे टाइम और डेट के डेटा को हैंडल कर सकते हैं। And you can also seamlessly integrate with Excel features. यही DAX Excel के फीचर्स के साथ सीमलेसली इंटीग्रेट भी करती है। इसके अलावा data modeling relationship, reuse of calculation, जो मैंने आपको पहले भी बताया, आप एक दफ़ा फार्मूला लिख रहे हैं, आप सेम फार्मूला किसी और चीज़ के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। इफेक्ट, uh, एफिशिएंट डेटा रिफ्रेश, आपका डेटा जो है वो एफिशिएंटली रिफ्रेश होता जाता है instead of using all the columns at one place. ये सिर्फ और सिर्फ एक कॉलम पे पूरे का पूरा फॉर्मूला लगाता है, जो हम आने वाले लेक्चर्स में देखने भी वाले हैं। ये एडवांस filtering भी करता है एंड कॉन्टेक्स्ट मैनिपुलेशन भी आप इससे कर सकते हैं, यानी कि DAX के थ्रू आप एक्सप्लोरेटरी data analysis या data modeling या डेटा मैनिपुलेशन या डेटा प्रेपरेशन बहुत ही कमाल तरीके से कर सकते हैं। जिन लोगों को मेरा पावर क्यूरी वाला लेक्चर याद है, जो पिछले दिनों हमने रिकॉर्ड किया था और उसके अंदर हम देख रहे थे डेटा नाइट के दिनों भी कि हम एक डेटा को लाते हैं और डेटा को इंपोर्ट करते वक्त पावर क्यूरी एडिटर में ले जाते हैं। पावर क्यूरी एडिटर के अंदर जो काम हम कर रहे होते हैं ना, सेम तकरीबन काम फॉर्मूले के थ्रू हम DAX के अंदर करते हैं और वो Power BI और Excel दोनों में हम कर सकते हैं। So that's what I am saying कि आपको बेबहा इसके एडवांटेजेस जो हैं वो मिलते हैं।
अब आपको समझ आ गई कि DAX के बेनिफिट्स क्या हैं, DAX होता क्या है, DAX सीखने के लिए आपको किन किन चीज़ों का ख्याल रखना है और DAX के लिए आप किस तरीके से अपने आप को स्किल अप कर सकते हैं। सो, यहाँ तक अगर आपको क्लियर हो गया, write down in the comment section. अब मैं इससे अगले लेक्चर में बताऊंगा कि DAX के प्री रिक्विजिट्स कौन-कौन से हैं और DAX किस तरीके से हमें हेल्प आउट करता है to understand complex relationships among data sets, columns, rows and other values.